हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग उमेद करते हैं आप सब इच्छ होंगे और प्लीज इस चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहां पर आपको काफी जादा इंफिर्मेटिव वीडियो मिलती है पूरे फैक के साथ और आपका खुद का चैनल है तो सब्सक्राइ लेकिन अब गूगल ने अपने आपको बहुत जादा बड़ा बना लिया है और इसका सबसे बड़ा जो प्रोड़क्ट है वह एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम को माना जाता है और इसी में प्लेश्टोर आता है लेकिन अब गूगल के साथ ऐसी कॉंट्रोवर्सिस आ तो हुदा हिंदू का आर्टिकल है इन सेकेंड पेनल्टी ने विए यानिके एक हफते में दूसरी पेनल्टी लग गी है सीसी आई फाइंड गूगल 936 क्रोड फॉर इट्स प्लेश्टोर पॉलिसी यानिके जो कम्पेटिशन कमिशन ऑफ इंडिया है उन्होंने गूगल प इसकी बात क्यों कर रहें तो देखिए गूगल यह दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है आपको कुछ भी सर्च करना हो तो आप सिंप्ली गूल कर रहे हैं और आपको प्रक जबकते ही आपको सर्च रिजल्ट मिल जाएगा वैसे दुनिया में और दूसरे सर्च इंज उस तो आप यह वीडियो किसी एंडरॉइट स्मार्टफोन में देख रहे हो तो जो एंडरॉइट ऑपरेटिंग सिस्टम है वह भी गूगल का ही प्रक्त है और इससे भी आगे बढ़ते हुए गूगल अपनी पिक्सल लाइनप कि स्मार्टफोन भी बनाती है जो कैमरा के म भारत में गूगल के लिए खास नहीं रहा है और इस महीने भारत में कम्पिटेशन कमिशन और इंडिया नहीं के CCI ने ही दो बार गूगल पर पर फाइन मारा है अभी कुछ दिनों पहले CCI ने गूगल पर 133ड करोड रुप्य का फाइन मारा था लेकिन इस फाइन को मारने के कुछ दिनों बाद CCI ने गूगल पर फिर से फाइन मार दिया और इस बार ये फाइने 936 करोड रुबेगा और टोटल गूगल पर फाइन 224 करोड रुबेगा जुर्माना लग चुका है और यहाँ पर जो बात कही है वो कि गूगल ने अपने इको सिस्टम का मार्केट में डॉमिननस होने के काराण इसका गलत फायदा उठाया है और खासकर प्ले स्टोर से लेटेट जहाँ पर आप सभी अपनी पसंद की एप्स को डाउनलोड करते हैं तो बात करते हैं कि इस मामले में CCI ने क्या कहा है तो देखे हैं यहाँ पर CCI ने सीज एंड डिजिस्ट ओर्डर इशू कर दिया है और यहाँ पर एक टाइम दे दिया है कि जिससे गूगल प्ले स्टोर पर जो अपनी एप से उसको पेमेंट करने के एक थर्ड पार्टी का सपोर्ट भी प्रोवाइट करें यानि कि कुछ टाइम बाद आपको थर्ड पार्टी का सपोर्ट प्रोवाइट करना ही होगा और इसके लावा गूगल को CCI ने 30 दिनों का समय दिया है कि वो अपने सभी फनेंशन डिटेल को सब्मेट करें और जो भी रिलेटेड डॉक्यमेंट उनों शो करें लेकिन यहां पर सवाल यह आता है कि यहां पर प्ले स्टोर से लिडेटेट प्रॉब्लम कहां पर आ रही है जिसकी वज़े से CCI ने गूगल पर फाइन मार दिया है दो बार तो देखिए इसका में कारण है प्ले स्टोर की बिलिंग एन इन एप पर चेस तो जब भी आप कभी कोई नया Android स्मार्टफोन खरीते हो तो तब आपको फोन में पहले सही एक एप स्टोर मिलता है जो गूगल का खुद का प्ले स्टोर है गूगल चाहे तो कोई दूसरा एप स्टोर भी एक फोन में आ सकता है लेकिन गूगल यहाँ पर अपनी प्ले स्टोर को स्पॉंसर करती है और कोई थर्ल पार्टी के एप स्टोर को आने नहीं देती है आपको कोई नया एप डाउनलोड करना हो तो आपको सिर्फ प्ले स्टोर पर सही एप को डाउनलोड करते हैं और इतना ही , जब भी कभी किसी एееब का अपडेट आता है , तब भी आपको प्लेस स्टोर से ही अपडेट डाउनओ।्डोड करने को मिलता है और कहीं से नहीं अब Free App का मामला है तो ठीक है लेकिन जब Play Store पर ऐसे भी बहुत सारी Apps हैं जिने डाउनलोट करने के लिए पैसे देने परते हैं पैसे देने के बाद यह एप डाउनलोट होती है लेकिन मामला यहीं पर यह अटक जाता है क्योंकि अगर आपको इन apps को download करना है तो आपको download करने के लिए पैसे भी दे रहे हो तो तब आपको play store के payment page से ही payment करना होगा वहीं सही आप payment करोगे तब ही आपकी app खरीदने की process complete होगी है और तब आप download कर पाओगे यहाँ पर कोई third party का कोई support आपको नहीं मिलेगा और यह competition का violation है जहाँ पर app developers अपनी पसंद का कोई भी payment gateway या method नहीं चुन सकते हैं यह Google की dominance का एक violation है क्योंकि यहाँ पर देखा जाये तो सिर्फ आपको एक ही payment method मिलेगा जो है Google का खुद का play store का billing लेकिन आप दूसरा कोई third party ह है वो नहीं add कर सकते हैं यह बात हुई app download करने की billing की लेकिन Google इससे आगे भी बढ़कर in app purchase से भी cut मांगता है कट लेता है अब यह इसके बारे में मैं बता दू कि in app purchase क्या होता है तो देखे जब आप कोई भी free app download करते हो तो उसमें जब apps के अंदर से कुछ subscription लेनी हो या कुछ in app purchase करना है तो उसका कुछ percent हिस्सा Google अपने पास रखता है मैं आपको एक example के तौर पर अगर बताओं तो म 15 या 20% हिस्सा Google अपने पास रखता है यानि कि आपने सब्सक्रिप्शन के 200 रुपे चुका है लेकिन उन 200 रुपे में से 40 रुपे सीधा Google के पास जाएंगे तो सीधा सीधा जो company है Netflix उसके पास 160 रुपे आएंगे तो Google इस तरह से पैसा ज्यादा कमाता है अब सवाल यह आत पैस होका है लेकिन ऐसा नहीं है कि डेवलेपर्स अपने पेमेंट पेज के लिए पुछ नहीं करते हैं वो पुछ करते हैं कि आप Google से ना करके हमारा खुद का जो पेमेंट पेज है उसका इस्तिमाल करो और पेमेंट करो इस पर यह एप्स थोड़ा डिस्कॉंट भी दे द गरते हैं और फिर मजबूरी में एप डिवलेपर्स गूगल को कट देते हैं यह मजबूरी में देना पड़ता है तो यहां पर ऐसे गूगल अपनी मार्केट शेयर का पायदा उठाता है तो यहां पर इस कारण से भरत में सीचिया ने जुर्माना लगाया है लेकिन ऐसा न पढ़ता है तो यहां पर South Korea में ही आपको ऐसा देखने को मिलेगा बाकी यहां पर नहीं मिलेगा क्योंकि इंडिया में अभी ऐसा कानून कोई है यह नहीं आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो आप Simply जाए Instagram में और सर्च किजिए I underscore और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इसके लाव आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं यहां पर भी सेम ही यूजर नेम है आई अंडर स्कोर इमरान सिल्दी की तो दीजे मुझे अजाज़त मैं मिलता हूं आप से नेक्स वीडियो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को जोड़ो सब्सक्राइब कीजिए थैंक यह वाचिए यह पर शेयुप इस ताम गद्लेस यह लाव नाव शिनिग ओव